स्वागत है हमारा यूट्यूब चैनल में। देखिए आज के इस वीडियो में देखेंगे Class 9 Term 2 Examination 2022 English यानी जो आपका 17 जून को लिया जाने वाला एग्जाम का आज हम लोग जो मोस्ट VVI Subjective प्रश्न को आज के इस वीडियो में देखने वाले हैं, जो आपका डायरेक्ट एग्जाम में पूछा जाएगा। इसीलिए वीडियो पर अंत तक बने रहिएगा और अपने सभी दोस्तों के साथ इस वीडियो को जरूर शेयर कीजिएगा। और चैनल पर पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब करके साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिएगा। देखिए जो आपका Class 9 का जो मोस्ट VVI Subjective प्रश्न का वीडियो अपलोड हो चुका है, देख लीजिएगा। डिस्क्रिप्शन में लिंक जो है आपका जो है दिया गया है और आज के इस वीडियो में अंत तक जरूर बने रहिएगा और इस वीडियो को हर एक प्रश्न को अच्छी तरह से देखिएगा। और आपको जो भी सब्जेक्ट में ज़्यादा तैयारी करवाना है कमेंट में ज़रूर बताइएगा, क्योंकि मैं उसका जो है तैयारी करवाना शुरू कर दूंगा। तो देखिए सेक्शन ए, देखिए आपका जो है इस वीडियो से आपका एग्जाम का जो पैटर्न पता चल जाएगा कि आपका पैटर्न एग्जाम में कैसे रहने वाला है। इसलिए वीडियो पर आप जो है अंत तक जरूर बने रहिएगा और दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर करना मत भूलिएगा और हर एक प्रश्न को आप पूरी अच्छी तरह से देखिएगा, ठीक है। तो सेक्शन ए में क्या पूछता है आपका रीडिंग है जो कि 10 मार्क्स का, ठीक है। तो read the passage carefully and answer any 5 of the following question. मतलब इस पैसेज को जो है सावधानी पूर्वक जो पढ़ना है, जिसमें आपको जो केवल 5 प्रश्नों का उत्तर देना है जो कि 10 नंबर का रहेगा, ठीक है। तो पैसेज क्या है, तो देखिए पैसेज जो आपका पंचुअलिटी के बारे में, ठीक है। तो punctuality is an etiquette which encourage us to complete our work on time. मतलब जो पंचुअलिटी क्या है, तो पंचुअलिटी एक शिष्टा, एक जो है शिष्टाचार है जो हमारे समय पर, मतलब जो हमारे समय पर काम को करने के लिए उत्साहित करता है, ठीक है। तो it enable a person to do right thing at right time without any excuse. और इसके सहायता से जो पर्सन यानी जो व्यक्ति रहते हैं वो क्या राइट समय में अपना जो है काम को करते हैं। It important any walk of life any benefit in a person, benefit a person in many way. और उनका जो क्या इसे जो इम्पोर्टेंस जो रहती है और इम्पोर्टेंस टाइम पर अपना जब काम कर ले तो उनके जीवन और जो है जीवन में क्या तो बेनिफिट हो जाता है, ठीक है। A person who is punctual life a much disciplined life and get lost lot of respect and love in family and society. जो पंचुअल पर्सन रहता है उस क्या रहता है तो डिसिप्लिन रहता है, जिसके कारण समाज में उन्हें क्या मिलता है तो बहुत प्यार मिलता है, ठीक है। Punctuality is a powerful quality which can make a person successful and famous personality. जो पंचुअल पंचुअलिटी क्या है, तो पंचुअलिटी एक पावरफुल क्वालिटी है, ठीक है। जो पावरफुल क्वालिटी है जो पर्सन को सक्सेसफुल सक्सेसफुल यानी सफलता बनाने में जो उनके मदद करता है। All the parents should understand the responsibility and help her children in developing punctuality. Punctuality and successful People become the role model, और पंचुअल पर्सन जो है क्या बनते हैं, तो रोल मॉडल बन जाते हैं, ठीक है। People who waste their time and do not understand the importance of punctuality can never can never get success in their life. और जो पंचुअलिटी को समझ नहीं पाता हुआ जीव, जीव वह जो व्यक्ति है अपने जीवन में कभी सक्सेस यानी सफलता नहीं कर पाता है। तो ये रहा आपका पैसेज, इसका हम लोग सीधा क्या देखते हैं क्वेश्चन आंसर की तरफ, इसका हम लोग सीधा चलते हैं। तो देखिए पैसेज का जो आपका पहला प्रश्न क्या पूछता है कि व्हाट इज पंचुअलिटी। मैंने अभी बताया पंचुअलिटी क्या, तो punctuality is an etiquette है which encourage us to complete our work on time. Punctuality एक प्रकार का शिष्टाचार है जो कि अपने समय पर काम को करने के लिए प्रोत्साहित करता है, ठीक है। तो mention two thing then that a punctual person get, तो पंचुअल पर्सन को बारे में क्या होता है, तो रिस्पेक्ट एंड लव मिलता है। जो पंचुअल पर्सन रहते हैं उनको आदर और सम्मान और प्यार मिलता है, ठीक है। और उसके बाद देखिए आपका जो नेक्स्ट प्रश्न पूछता है तीन नंबर का कि according to the given passage what should be responsibility of the parents, मतलब पेरेंट्स को रेस्पॉन्सिबिलिटी इस पैसेज के अनुसार क्या होना चाहिए। तो all the parents have responsibility to to help their children in developing punctuality, मतलब जो है हर एक माता पिता को अपने बच्चों को पंचुअलिटी जैसा शिष्टाचार देना चाहिए, ठीक है। देखिए चार नंबर का प्रश्न है कि हु बिकम रोल मॉडल, तो रोल मॉडल जो है कौन बनता है, तो punctual punctual and successful people become the role model. जो जो पीपल के जो पीपल क्या पंचुअल और पंचुअल और सक्सेसफुल रहते वही क्या रोल मॉडल बनते हैं। Who can not get success in life, कौन अपने जीवन में सक्सेस नहीं हो पाता है, तो people who waste their time and do not understand the important opportunity can give get success in their life. जो पंचुअलिटी के महत्व को नहीं समझ पाता है वो अपने जीवन में कभी सक्सेस नहीं कर पाता है, ठीक है। आगे देखिए क्या है, तो आगे आपका जो कंप्लीट द सेंटेंस दिया है तो इसको पूरा करना आपको। तो देखिए आपका पुस्तक इट इज़ इम्पोर्टेंट इन, तो every walk of life and benefit a person in many ways. जो पर्सन को क्या करता है तो बेनिफिट करता है। इट इनेबल ए पर्सन तो to do right thing at right time without any excess. देखिए जितना प्रश्न बता रहे सेम आपका जो पैटर्न ऐसा एग्जाम में रहने वाला है। तो इस प्रश्न का, इस वीडियो का हर एक प्रश्न को आप पूरी अच्छी तरह से देखिएगा, ठीक है। सात नंबर का जो आपका प्रश्न पूछता है कि make meaningful sentence in past sentence past tense with the given word. तो इनकरेज को बताना है, तो पंचुअल पर्सन इंकरेज एवरी वन, ठीक है।
और देखिए इसका बाद जो आपका सेक्शन बी आपका जो राइटिंग 10 मार्क्स का यहाँ से स्टार्ट होता है, ठीक है। तो इसमें अटेम्प्ट यानी 2 यानी 10 नंबर आपको यहाँ से मिलने वाला है, जो कि 3 गो पूछा है जिसमें आपको जो 2 ही को उत्तर देना है। तो देखिए प्रश्न आपका पूछता है किस प्रकार की write a letter to your father requesting him to send some money to buy book and copy. मतलब आपके पिताजी को, अपने पिताजी को एक जो पत्र लिखे है जिसमें आग्रह करते हुए कुछ पैसे की जो है गुहार लगवाना है, किसके लिए, तो बुक और कॉपी के जो है क्या, तो उसके खरीदने के लिए। तो सबसे पहले आप अपना एड्रेस लिखिएगा जो भी जगह से आप इस पत्र को लिख रहे हैं, और जिस दिन लिख रहे हैं उस दिन का यहाँ पर डेट दीजिएगा, ठीक है। मान चलिए 17 तारीख को लिखते हैं तो 17 जून यहाँ पर लिखे, 17 जून 2022। उसके बाद आगे क्या लिखना है, तो डियर फादर, डियर फादर के बाद क्या लिखना, I am fine here and so hope you are also fine there. मतलब कि मैं यहाँ ठीक हूँ और आशा करता हूँ कि आप भी वहाँ अच्छे होंगे और सकुशल होंगे, ठीक है। My study is going well but and I hope I will secure good score in the board examination. मेरा पढ़ाई बहुत अच्छा और अच्छा नंबर से क्या बोर्ड एग्जामिनेशन को पाना चाहते हैं। I have set routine and study regularly. और वो क्या करते हैं, तो वो जो है रूटीन को मतलब जो स्टडी को रूटीन बनाकर पढ़ते हैं, रेगुलर पढ़ते हैं। But I have not all the book and some copy. लेकिन उनके जो स्टडी में जो कुछ रुकावट आई किसके कारण, कुछ बुक और कॉपी के कारण। तो इसका बाद क्या कि इट अफेक्ट माई स्टडी, इसके कारण जो है क्या उनके पढ़ाई पर अफेक्ट पड़ता है। So kindly request you to send me 2000 as soon as possible. मैं आपसे आग्रह करता हूँ पिताजी कि मेरे जो है 2000 रुपये लगा दीजिए और so that I can buy all the book and copy, जिससे क्या, तो जिससे मैं जो है अपना बुक और कॉपी को खरीद सकूँ। देखिए यहाँ लिखिए please say hello to my mother and give to brother लिख लीजिएगा, गिव लव यहाँ लिख लीजिएगा, गिव लव टू ब्रदर, ठीक है। उसके बाद क्या करना तो your loving son, your loving son यहाँ देखिए पुष्पाराज लिखा है, आपको पुष्पाराज इसी तरह मत लिखना, अपना नाम लिख दीजिएगा, ठीक है। देखिए उसके बाद आपका 9 नंबर के write an application to the principal of your school requesting him to grant leave for the 3 days. मतलब जो आपको एक एप्लीकेशन लिखना है किसको, तो प्रिंसिपल के पास, तो क्या करना है, रिक्वेस्टिंग के साथ आपको जो है 3 दिनों के लिए छुट्टी मांगना है, ठीक है। तो किस प्रकार का होगा, तो देखिए सबसे पहले आपको लिखना है हेडिंग इसका, देखिए फॉर्मेट आपको अच्छी से बनाना है, क्योंकि फॉर्मेट आप फॉर्मेट पर ही आपको जो नंबर देता है एग्जामिनर, ठीक है।
तो देखिए सबसे पहले लिखना है टू द प्रिंसिपल, अपने स्कूल का नाम लिख लीजिएगा। धनबाद में तो धनबाद में नहीं है तो झारखंड के किसी भी ज़िले, तो झारखंड के किसी भी ज़िले का नाम लिख लीजिएगा। और आ जो आप जिस भी दिन लिखते हो उस दिन का जो डेट लिख लीजिएगा। देखिए सब्जेक्ट में है कि grant leave for 3 days, ठीक है। उसके बाद क्या करना है, रेस्पेक्टेड सर लिखना है। उसके बाद देखिए आपको with due respect I want to state day I have been suffering from fever for the last 3 days. मतलब आपको जो प्रिंसिपल के पास जो है रिस्पेक्ट के साथ क्या बताना है कि वो जो है कुछ दिनों से क्या है तो बुखार है उनको, कुछ लास्ट 3 दिनों से उन्हें बुखार लगा। So doctor has suggest me to take bed rest, और डॉक्टर क्या सलाह दी है तो उनको जो बेड रेस्ट करने के लिए किया है। Therefore I am not able to attend school, जिसके कारण मैं स्कूल में जो उपस्थित नहीं हो पाऊंगा। So I kindly request to grant me 3 days leave from अट्ठाईस छः दो हज़ार बाईस तीस छः दो हज़ार बाईस, यानी जो आपका तारीख देना है जिसमें 3 दिनों का गैप करना, ठीक है। Thanking you for this act of kindness your obediently क्या तुम मुकेश, आप अपना नाम लिख लीजिएगा। इसी प्रकार ये भी आपका एप्लीकेशन समाप्त हुआ। उसके बाद देखिए आपको जो 10 नंबर में क्या है तो 10 नंबर में आपको एक राइट एक पैराग्राफ लिखना है, किसके बारे में, तो the game I like most और एन आइडियल स्टूडेंट के बारे में। तो देखिए आपको जो है इसमें दो पूछा था जिसमें हम लोग एन आइडियल स्टूडेंट के बारे में लिखेंगे, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले क्या लिखेंगे, there are some student in every class और school that are called an ideal student. मतलब जो जितने भी स्कूल है सभी स्कूल में जितने भी क्लास, हर एक क्लास में क्या एक स्टूडेंट जो एन आइडियल स्टूडेंट रहते हैं। Why are some student called an ideal student, तो सम मतलब जो है सभी स्टूडेंट जो है आइडियल स्टूडेंट होते हैं। Why are not all student referred to ideal student, मतलब सभी स्टूडेंट्स जो सभी विद्यार्थी का आइडियल स्टूडेंट नहीं रहते, मतलब सभी विद्यार्थी जो पढ़ने में तेज़ नहीं रहते हैं। तो आप भी जो है पढ़ने में तेज़ रहिए, एग्जाम में फर्स्ट आइए और सभी को खुशियाँ बांटिए, ठीक है। What character is make a student to be called an ideal ideal student? The simple answer to this question is that every student can not be called an ideal student. मतलब जो है सिंपल इसका क्या हो जाएगा आंसर कि सारा स्टूडेंट जो आइडियल स्टूडेंट नहीं होता है। Student who are obedient, respectfully, discipline and ornate and their live are punctual in called ideal student. Ideal student वही होता है जो रेस्पेक्टफुल रहता है, डिसिप्लिन में रहता है और ऑर्डिनेंट रहता है, जो कि पंचुअल भी रहता है, जिसको कहते हैं क्या आइडियल स्टूडेंट कहते हैं। तो I his quality are not present in every student, और ऐसा क्वालिटी जो है सभी विद्यार्थी में यह गुण नहीं होता है of class but only a few possess this character. और कुछ ही के बाद जो ऐसा गुण रहता है जो आइडियल स्टूडेंट बन पाते हैं। The presence of this quality in the student make the ideal student become success. They are also the pride of society in the nation. तो देखिए इस पैराग्राफ का जो है मुख्य कारण क्या था, आइडियल स्टूडेंट। आइडियल स्टूडेंट जो है सक्सेस मतलब अपने जीवन में सक्सेस कौन कर पाता है, तो अपने जीवन में सक्सेस जो है आइडियल स्टूडेंट ही जो अपने जीवन में सक्सेस कर पाता है, ठीक है। तो देखिए आपका जो है अब जो है सेक्शन से आपका जो लिटरेचर से आपका जो स्टार्ट हुआ जो कि बीस मार्क्स का, ठीक है। तो देखिए आपको घबराना नहीं कि क्योंकि सेम पैटर्न आपका भी एग्जाम में ऐसा ही रहने वाला है। और आपको जो दोस्तों के साथ जो इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करना है ताकि इस वीडियो का हर एक बच्चों को जो है लाभ हो सके। तो देखिए क्या पूछता है, सबसे पहले attempt in five question number ग्यारह एंड बारह आर कंप्लीट जो पंद्रह नंबर का रहेगा, ठीक है। तो पढ़ते हैं हम लोग। सबसे पहले क्वेश्चन नंबर इलेवन क्या है कि read the extract given below and the answer the question that follow, ठीक है। तो एक आपका जो है क्या दिया, एक्सट्रैक्ट गिवन बिलो दिया है जो कि आपका जो है बुक से लिया गया, ठीक है। तो आपको जो किताब को पढ़ना है और आपको जो है कुछ इसका जो पार्ट दिया गया है जिसमें आपको जो है इसको जो है क्या करना है, इसका जो कुछ प्रश्नों का उत्तर देना है। तो देखिए क्या था, then the matter of the scoring and the choking in the sun and air, browning, hardening, twisting, withering and then it it's done. ये आपका जो कहाँ से, तो बुक से दिया गया है, तो बुक के अंदर से ये नहीं पूछा है, सीधा आपका जो चैप्टर है ना वहीं से ये पूछा गया है। तो इसका हम लोग सीधा क्वेश्चन आंसर की तरफ चलते हैं, ठीक है। तो देखिए इसका क्वेश्चन है name the poem from the extract has been taken. मतलब जो पोएम जो था, पोएम का कुछ पार्ट जो कौन से मतलब कौन से चैप्टर से लिया गया था, कौन सा चैप्टर था, चैप्टर का नाम है किलिंग ए ट्री से ये जो पोएम लिया गया था। बी नंबर का क्वेश्चन के who has written this line, और इस लाइन को कौन लिखा था, the name of poet is Gieve Patel लिखा था, ठीक है। सी नंबर है कि how does the life of the tree come to end, मतलब जो है ट्री का लाइफ जो अंत में कैसे समाप्त होता है। The tree will go through a process of growing, hardening, twisting and withering, then ultimately the tree get kills. इसी कारणों के कारण क्या जो ट्री को मारा जाता है, ठीक है। उसके बाद देखिए आपका क्वेश्चन नंबर जो बारह यानी जो आपका ट्वेल्व नंबर का जो प्रश्न है कि रीड the passage, ठीक है। इसमें पैसेज दिया है, ये भी आपका जो है बुक का ही पैसेज है, and the answer the following question. तो देखिए during in the Nineteen thirty ninety ninety two Everest mission Santosh Yadav, जो कि संतोष यादव चैप्टर से लिया गया है। Provide a special care to a climber who lay dying at the South Col, ठीक है। She was जो है unfortunately unsuccessful in the saving him. However, she managed to the save another climber Mohan Singh who would have met with the same fate and she not share air her oxygen with him. तो ये आपका जो बुक्स है तो इसका हम लोग सीधा क्वेश्चन आंसर देखते हैं, ठीक है। तो देखिए आपका जो पहला प्रश्न क्या पूछता पैसेज का कि how did Santosh Yadav जो है हेल्प हर फिलो क्लाइंबर, मतलब उनको चढ़ने में कौन जो मदद किया था, तो she help her by sharing her oxygen, मतलब ऑक्सीजन की सहायता से किया वो चल चढ़ पाई थी, ठीक है। और नेक्स्ट आपका जो बी नंबर का था कि what did it say about Santosh Yadav, तो Santosh Yadav was determined, considerate, polite and hard working के साथ था, ठीक है। उसके बाद देखिए आपका जो सी नंबर यहाँ से पूछता कि choose the same word for destiny from the passage, मतलब जो है इसका मतलब होता है आपको जो लक्ष्य, अंतिम पड़ाव, जिसको क्या बोलते हैं तो मिशन, तो डेस्टिनी और मिशन का जो मीनिंग जो एक होता है, ठीक है। उसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर तेरह, यहाँ से आपका जो आंसर क्वेश्चन यहाँ से स्टार्ट होता है जो कि बुक से है। तो आपका जो सेम पैटर्न भी यही रहेगा, मैं बार बार इसको रिपीट कर रहा हूँ क्योंकि आपको जो एग्जाम में पता चले कि किस प्रकार का आपका जो क्वेश्चन एग्जाम में पूछेगा, ठीक है। तो how does the poet suggest that all people on the earth are same, मतलब जो जितने भी जो है अर्थ पर, मतलब जो जितने भी अर्थ पर जो पीपल रहते हैं उनके बारे में पोएट क्या कहें, तो the poet suggest that all the people on the earth are the same as all of us breath and life in the same way, मतलब जो पोएट कह रहे हैं कि जितना भी पीपल जो अर्थ पर रहते हैं वो सेम जो है हवा और हवा और सांस लेते हैं, मतलब सेम साधारण जीवन और जो है उनका जो प्राकृतिक हवा उन्हें बराबर मिलता है। When we will die we will burning under the same earth, मतलब जब कोई पर्सन, जब कोई आदमी मर जाता है तब उसे दफना दिया जाता है, नहीं तो जला दिया जाता है, ठीक है। तो all share the air, water and what of sun equally for equally to survive, और सभी को क्या करता है तो सभी को सूर्य का प्रकाश, एयर और जो जितना भी प्राकृतिक चीज़ है सभी को बराबर मिलता है। ऐसा तो नहीं है किसी को ज़्यादा और अधिक मिले, क्योंकि ये प्राकृतिक चीज़ें सभी को बराबर मिलेगा। ईच वन आज तो propose at the time to peace and the suffer when it war, ठीक है।
देखिए आपका जो नेक्स्ट फोर्टी नंबर का जो आपका क्वेश्चन पूछता है कि what is the meaning of bleeding bark, what make it bleed, मतलब जो ब्लीडिंग बार्क से क्या, ब्लीडिंग बार्क का क्या मीनिंग है, ठीक है। तो देखिए आंसर में इसका हो जाएगा bleeding bark means the twigs which are cut mercilessly they leave leave a liquid substance. मतलब जब भी कोई जो, आ, कोई किसी को किसी पेड़ को जब आप काटते हैं, किसी वृक्ष को काटते हैं तो उसमें क्या निकलता है, एक लिक्विड सब्सटेंस यानी चिपचिपा पदार्थ निकलता है। If any part of the human body body it cuts, जिस प्रकार जो है ह्यूमन जो व्यक्ति के जो मतलब सजीव इंसान को जब काटा जाता है तो उनमें से जब उनके बॉडी में से क्या तो क्या निकलता है, खून निकलता है। उसी प्रकार जो है पेड़ के पेड़ पौधे से जो है लिक्विड सब्सटेंस निकलता है, ठीक है। In the same way the liquid substance come out the from a branch of a tree, human beings axes make it blood. देखिए यहाँ पर आपको जो है ये आप काट दीजिए, हेड वर्किंग ये नहीं हो, ठीक है। और इसका जो आपका मीनिंग होता है, क्या मीनिंग होगा कि देखिए जिस प्रकार जो है लिक्विड सब्सटेंस निकलता है पेड़ पौधे के ब्रांच से, उसका जिम्मेदार कौन है, तो इंसान का कुल्हाड़ी है, ठीक है। इंसान का कुल्हाड़ी है पेड़ पौधे के काटता है, जिसके कारण पेड़ पौधे से जो है लिक्विड सब्सटेंस निकलता है। देखिए आपका जो नेक्स्ट आपका जो फिफ्टीन नंबर का जो प्रश्न है कि what so Santosh Yadav concern for environment, मतलब जो है संतोष यादव इन्वायरमेंट के बारे में क्या जानते थे। तो संतोष यादव संतोष वाज जो है इन्वायरमेंटलिस्ट, मतलब जो इन्वायरमेंट के बारे में उन्हें बहुत अच्छा ज्ञान था। He concern for the environment in the evident from the fact that he collect and the brought down five K five hundred kilogram of garbage from the Himalayas. वो क्या कलेक्ट किए तो गार्बेज को कलेक्ट करके 500 किलोग्राम का गार्बेज को कलेक्ट करके हिमालय से लाए थे, ठीक है। देखिए आपको जो नेक्स्ट आपका जो सिक्सटीन नंबर का जो प्रश्न है, सोलह नंबर का कि how did Abdul Kalam earn his first wage, मतलब जो अब्दुल कलाम है उनकी जो पहली कमाई कहाँ से प्राप्त हुई थी, पहले पहले कमाई वो कहाँ से जो पाया था, ठीक है। तो Abdul was employed by his cousin to collect the newspaper on the the train station. देखिए उनको जो है पहले कमाई जो है प्राप्त करने में जो उनका कज़न की मदद यानी चचेरे भाई उनको जो मदद किया था कि जो है कलेक्ट कर, देखिए स्टेशन पर जाकर जो अब्दुल कलाम जो है पेपर को क्या करते तो कलेक्ट करते यानी जमा करते थे। Abdul help his cousin by distributing the newspaper also by this was to earn is the first wage. और जो कलेक्ट करके जो कज़न को जो मदद करते थे इसी प्रकार किया तो अब्दुल कलाम यहाँ से उनका जो पहला कमाई यहीं से आया वो अब्दुल कलाम कमाए थे, ठीक है। उसके बाद देखिए आपका जो नेक्स्ट किया तो सेवेंटी नंबर का प्रश्न पूछता आपका कि How what have has the super cyclone wreaked in the life of life the people of Orissa. मतलब साइक्लोन से, चक्रवात से क्या जो क्या प्रभाव पड़ा उनके उड़ीसा के व्यक्ति के जीवन में, ठीक है। तो देखिए आंसर आपका हो जाएगा the super cyclone devastated everything in the Odisha house where distress people lost their family. और देखिए जब साइक्लोन आया था कहाँ, तो उड़ीसा में, उड़ीसा में साइक्लोन आया था, वहाँ पूरी तबाही मचा दिया था, ठीक है। पीपल का जो जो हाउस को डिस्ट्रॉय यानी घर तबाही कर दिया, उनके फैमिली को जहाँ तहाँ जो उनका फैमिली चली गई यानी मर घट गया। और belonging and source of the subsistence. Think about the people who face it, they have not any food for eating. और इस प्रकार उनके पास जो सभी मतलब जब साइक्लोन आया था तो उनके पास जो कुछ भी खाने के लिए नहीं बचा था। They have no home for stay, और रहने के लिए कोई जगह नहीं था। It become very difficult for the getting back the normal life on the track. और उनको जो नॉर्मल लाइफ जीने में बहुत कठिन हो रहा था, ठीक है, उड़ीसा में जब साइक्लोन आया था तब। उसके बाद देखिए आपका जो नेक्स्ट है ए टेम्प एनी वन, जिसमें आपको पाँच नंबर दिया जाएगा, ठीक है। तो आपका जो आपका एटी नंबर का प्रश्न है कि how does the guru manage to the save of disciple life, जब जो गुरु जो है अपने शिष्य का जो जीवन को कैसे बचाया। The guru tries of the confuse the king by experiencing the want of state first. मतलब जो है गुरु अपने शिष्य का जो है अपने चेला का जो है क्या जान कैसे बचाता है, तो और आस्किंग बाय ए किंग, मतलब जो है वो क्वेश्चन पूछता है किससे, तो राजा से। He replied the person who will straight first on the holy stake with the take of the revenge scheme. मतलब जो सबसे पहले फांसी लगाएगा वो अगले जन्म में क्या राजा बनेगा, ये बात राजा को कह रहा था, ठीक है। तो इस प्रकार बोलते हैं राजा क्या बोलते हैं, तो then the king wish to be straight first become the king of the next life. और ऐसे में राजा जो मूर्खता का काम करते हैं, यानी जो वो सोचते कि इस जन्म में मैं भी राजा हूँ और अगले जन्म में भी मैं ही राजा हूँ, तो सबसे पहले कौन, तो राजा मरने के लिए निर्णय लिया, खुद ही मर रहा था, ठीक है। तो his a result the king estate in the disciple is life. इसी प्रकार क्या गुरु ने अपने शिष्य का जान बचाया। राजा यानी मूर्ख के काम किया और गुरु यानी होशियार के काम किया। जिस प्रकार वो बोलते हैं कि अगले जन्म में क्या जो फांसी लगाएगा सबसे पहले वो अगले जन्म में राजा बनेगा, और राजा ने अभी अपना राजा जो छोड़कर अगले जन्म की सोच रहा था, इस जन्म का छोड़कर, ठीक है। उसके बाद देखिए आपका जो नेक्स्ट यानी अंतिम प्रश्न आपका जो है कि write the character of the Johnny in the story the last leaf. तो Johnny is a young woman, ठीक है, वो क्या थी, तो जोनी एक यंग यानी जवान जो महिला थी, who came to net New York from a California to become an artist. She has the artist mind and it pretty much adventure, but after Becoming ill she lost all the hope was intently that and does not have much strength to fight off weakness in the ship it after getting ill. मतलब जब जोनी जो है, मतलब जब जोनी जो महिला थी वो जो बुखार के कारण, ठीक है, इल यानी बुखार के कारण वो जो बीमार हो गई थी। बीमार होने के कारण उनका शक्ति जो है छीन लिया गया, यानी मतलब शक्ति खत्म हो गया और फाइट नहीं कर पाती क्योंकि वो वीकनेस हो यानी कमज़ोर हो गई थी। इसी प्रकार आपका जो English का मोस्ट VVI Subjective प्रश्न को आज के इस वीडियो में कराएगा, जो कि आपके एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट था, ठीक है। अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को जरूर शेयर कीजिएगा और कोई भी सब्जेक्ट में दिक्कत आता है सीधा कमेंट में बताइएगा, और जो सब्जेक्ट का ज़्यादा तैयारी करवाना है सीधा कमेंट में बताइए, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में।